आदेश आदेश आदेश। जय maa kali, जय गुरु गोरखनाथ। maa kali गोरखनाथ chouki से मैं भक्त गौरव राणा शालवन। आज हम आपको जो ग्रहण काल में आपको पूजा करनी है, माँ को आपको प्रसन्न करना है, उसकी हम पूरी विधि आपको बताएंगे। ग्रहण काल में कितने मंत्रों का आप जप कर सकते हैं या नहीं कर सकते, आप एक ही मंत्र का जप करेंगे या ज्यादा मंत्रों का आप जप कर सकते हैं, किस दिशा में आपको मुख करके पूजा करनी है, पूजा का क्या नियम है, क्या समय है, क्या क्या सामग्रियों की आपको इसमें जरूरत है, ये सारे विषय मैं आप सभी को इस वीडियो के माध्यम से बताऊंगा। आपका ज्यादा समय ना लेते हुए मैं आप सभी से आग्रह करूंगा, जिन्होंने चैनल को subscribe नहीं कर रखा है कृपया चैनल को subscribe करें, बेल आइकन जरूर दबाएं, लाइक कमेंट शेयर जरूर करें अगर आपको वीडियो अच्छी लगे। हमारा उद्देश्य है परमार्थ से सभी जुड़े, निस्वार्थ भाव से माँ की भक्ति में सभी लगे रहे, सभी निरोगी रहे, सबके घर में स्वास्थ्य ठीक रहे और महामाई अपनी कृपा हमेशा सभी के घर पर बरसाती रहे। मैं आप सभी को बता देता हूं, हमारा maa kali गोरखनाथ chouki सिर्फ यही दरबार है और यहाँ दरबार में किसी प्रकार से कुछ नहीं लिया जाता है। इस बात का विशेष ध्यान रखें। अगर हमारे नाम से कोई आपको भ्रमित कर रहा है उसके आप खुद जिम्मेवार होंगे। हमारे दरबार में किसी प्रकार से कुछ नहीं लिया जाता है, इस बात का विशेष ध्यान रखें। और दरबार लोनी गाजियाबाद में लगता है। लोनी जगह है जहां पर दरबार लगता है, Rameshwar park extension Pusta road, near Greenfield public school, plot number एक सौ बयासी, जहां दरबार लगता है, डिस्ट्रिक्ट गाजियाबाद। और मैं आप सभी से आग्रह करूंगा, कृपया ऐसे लोगों से आप बचें जो हमारे नाम से आपको भ्रमित कर रहे हैं, उसके जिम्मेवार आप स्वयं होंगे। आपको ग्रहण काल समय क्या है, ग्रहण तीन बजे से सूतक लग जाएगा, उसके पश्चात पूजा नहीं होगी, सभी कपाट बंद हो जाएंगे। वैसे तो अब कोरोना वायरस की वजह से मंदिर बंद ही है। ग्रहण काल के बाद आप पूजा नहीं कर पाओगे घर में, आपको एकांत में पूजा करनी है, जो हम आपको ग्रहण काल में बताएंगे। समय ग्यारह बज के दस मिनट पे आपको पूजा प्रारंभ करनी है। अब सामग्री मैं आपको बता देता हूं, सामग्री आपको क्या चाहिएगी। दो आपको लाल वस्त्र चाहिएंगे, एक आसन के लिए, एक माँ के जहां पर माँ की मूर्ति स्थापित करोगे उसके लिए।
दूसरा, आप अपने बैठने के लिए दूसरा कोई आसन भी ले सकते हैं, कंबल का आसन ले सकते हैं, दुर्वा का आसन ले सकते हैं, या घर में किसी प्रकार का कोई आसन है वो भी आप इसको प्रयोग में ले सकते हैं। सर पे भी आपको लाल वस्त्र ही बांधना है। अगर आप लाल वस्त्र धारण कर सकते हैं तो बहुत ही उत्तम रहेगा आपके लिए। दूसरा, आपको मिट्टी का दीपक लेना है। मिट्टी का नहीं तो आप कैसा भी दीपक ले सकते हैं। आप तिलों का तेल भी प्रयोग में ले सकते हैं, सरसों का तेल भी प्रयोग में ले सकते हैं और आप देसी घी भी प्रयोग में ले सकते हैं दीपक के लिए। पांच अगरबत्ती आपको चाहिएगी, एक आपको कलश चाहिएगा, उसमें लोटा यूज कर सकते हैं, पानी डालेंगे उसमें। एक नारियल चाहिएगा आपको। पान पेड़े का भोग आपके पास है तो ले सकते हैं, अन्यथा नहीं, अगर नहीं आपको मिल पा रहा है। पंचमेवा आप भोग में लेंगे। पंचमेवा बतासे ले सकते हैं अगर पंचमेवा भी आपको नहीं मिल पा रहा है तो। लौंग लेंगे, पांच लौंग लेंगे, पांच इलायची लेंगे, दो जायफल लेंगे, दो सुपारी लेंगे, रक्त चंदन लेंगे, कुमकुम सिंदूर लेंगे। ये सामग्री आपको पूजा के समय पर लेनी है। एक माँ की आप फोटो लेंगे, अगर फोटो है तो ठीक है, अगर नहीं है तो आप अपने अंतर ध्यान से माँ का ध्यान कर सकते हैं। रुद्राक्ष की माला, चंदन की माला ले सकते हैं। शत्रु दमन के लिए आप काले हकीक की माला भी ले सकते हैं। गोमुखी लेंगे, आचमन का पात्र लेंगे आप, कपूर की टिक्की लेंगे पांच। अब आपको क्या करना है, आप स्नान आदि से निवृत्त होंगे, अपने शरीर को पवित्र कर लेंगे। पवित्र करने के पश्चात आपको क्या करना है, अगर आप स्नान नहीं कर पा रहे किसी कारणवश तो आप पंच स्नान कर लीजिए, हाथ पैर मुंह धो लीजिए अच्छी तरह से। उसके बाद आप आचमन कीजिए। ओम केशवाय नमः, माधवाय नमः, नारायणाय नमः, तीन बार आप जल को पी लीजिए। अब आप ओम हरीशकेशवाय नमः, हाथ को धो लीजिए और जल लेके शरीर को पवित्र कर लीजिए। जो सामग्री है सभी पे जल का छिंटा दे दीजिए, जिससे वह सामग्री पवित्र हो जाएगी। उसके बाद आप माँ की जो लाल वस्त्र है उस पर माँ की मूर्ति स्थापित करेंगे, फोटो स्थापित करेंगे, उसको स्नान कराएंगे, जल का छींटा देंगे, फिर उसको साफ करेंगे, फिर आप उस रक्त चंदन से लेप करेंगे, सिंदूर लगाएंगे। सिंदूर नहीं तो कुमकुम यूज कर सकते हैं। उसके बाद आप दीपक प्रज्वलित करेंगे। दीपक में आप दो लौंग डालेंगे।
दीपक प्रज्वलित करने के बाद जो कलश है उस कलश में पानी पानी रखेंगे, डालेंगे और उसके ऊपर आप नारियल स्थापित कर देंगे। अगरबत्तियां प्रज्वलित करेंगे आप। उसके बाद जो आपका आसन है, जो भी आसन है, उत्तर दिशा में मुख करके आप अपने आसन पे बैठ जाएंगे। उसको आप नमस्कार करेंगे, आसन को, अपने गुरु का आह्वान करेंगे। उसके बाद आप आसन पे बैठेंगे। अपना रक्षा कवच, रक्षा कवच का मंत्र दिया हुआ है हमने, उसका जाप कर सकते हैं। अगर नहीं है तो अपने गुरु महाराज का ध्यान करके आप उसमें बैठ सकते हैं। तो आपको इसमें मंत्र का, कौन से मंत्र का आपको उच्चारण करना है, आपको इसमें निर्वाण मंत्र का उच्चारण करना है। ग्यारह माला आपको इस मंत्र की फेरनी है। ग्यारह माला फेरने के पश्चात आपको ओम क्रिंग, ओम क्रिंग, ओम क्रिंग, इस माला, इस मंत्र की आपको इक्कीस माला जप करनी है। ये माँ का बीज मंत्र है, ओम क्रिंग। इस महाकाली का बीज मंत्र है, इसकी आपको इक्कीस माला फेरनी है। पहले निर्वाण मंत्र का जप करेंगे, फिर उसके बाद आप ओम क्रिंग जो माँ का बीज मंत्र है काली का, इसका आप इक्कीस माला फेरेंगे। उसके बाद जप करने के बाद माँ की चालीसा करेंगे, आरती करेंगे maa kali की। फिर जो जायफल रखा है उसकी आप भेंट देंगे, कपूर जलाएंगे, कपूर पे आप सिंदूर से जायफल को लाल कर लेंगे एक को, और उस पे दो लौंग रखेंगे और कपूर को जला देंगे। ये माँ को आप भेंट अर्पण करेंगे। और जिस अनुष्ठान से, जिस उद्देश्य से आपने यह कर्म किया है, संकल्प किया है, उस उद्देश्य से आप इसका सिमरन कर सकते हैं, माँ के चरणों में आप लगा सकते हैं। जो सामग्रियां बचेगी, जल आप चंद्रमा को देंगे, जो नारियल है वो मंदिर में स्थापित करेंगे अगले दिन, या आप वो जो समय सामान बचा है उसको आप सारे सामान को जल में प्रवाह कर सकते हैं, या फिर उसको आप मंदिर में रख सकते हैं, चढ़ा सकते हैं किसी भी मंदिर में, अपने घर में उसको नहीं रखेंगे। दूसरी बात, ये जब पूजा करने के बाद जो भी आपने मंत्र सिद्ध कर रखे हैं उन मंत्र की आप एक एक माला जरूर करें, ताकि वह उनकी शक्तियां बढ़ती रहे। डरे नहीं ये करते हुए, एकाग्र मन से, एकाग्रचित से ये ध्यान करें, महामाई कृपा करेगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कमेंट शेयर जरूर करें। जय maa kali. और जो हमारे दरबार का नंबर है double nine seven one eight three zero six nine one, यह हमारे दरबार का नंबर है और कोई भी हमारे दरबार का नंबर नहीं है। जय maa kali, जय गुरु गोरखनाथ।